नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है टेक्नोलोजी के डा चनल में और आज का जो वीडियो है वो रहे का सिंगल्टन पैटन के उपर सिंगल्टन पैटन बहुत ही जादा परचलित हम लोग कहें एक अच्छा पैटन है और बहुत बार यूद भी किया जाता है उ तो वाउपती अप्लिकेशन शेयर होता रहेगा तो यहां पर एक चोटा सा एक्जम्पल में आप लोगों को दुना कि यहां पर देखिए अगर हम लोग नए टैप में इसको उपन करके देखते तो वही यूजर जो है वो करंड में माना जाता है तो यहां पर एक अच्छा है सिंगल टन पेटन का तो सिंगल टन पेटन फी आप लोग से समझ जाएंगे जहां पर एक ही इंस्सेंसब्टा है चाहे दो यूजर आप लोगों के तर वही जो है एकसस किया जाता है तीन यूसर के द्वारा है, तो यहां पर यह सिंगल टेंटान है, तो इस चीज को हम लोगों को करके आप लोगों को अक्शे श्मजाए है तरीच से समझा लेकिन मैं आज आप लोगों को ही बात दूर बता दू इतने लंबे समय से वीडियों नहीं बना रहा था, दो तीन दिन हो गए हैं मुझे तभीयत खराब थी, सेलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियों नहीं बना पाया, उसके लिए सोरी, तो बहुत सारी वीडियों है जो पैंडिंग में चल रहे हैं, अभी यूजरों के जो मे ने कहा मैने मेल किया है और उनका प्रोर्मोशन जो है क्योंकि लास्टाइं जू है उन्होंने मुझे मैसेज किya था कि आपके वीडियोज जो है वो बहुत ही ज़्यादा श्यांदार है इवन YouTube के वीडियोज भी अगर आप कोई भी यूजर follow करता है या आप लोगों की जो मेंबर्शिप के जो वीडियोज है वो बहुत ही जादा श्यांदार है जो भी लोग पढ़ना चाहते हैं, knowledge लेना चाहते हैं वो मेंबर्शिप ले सकते हैं मैं वो भी कहना चाहते हैं कि sir please मेरा message सबको दिखाईए क्योंकि message की वज़ा से साइध हो सकता है कि जो user अभी तक जिरोंने membership join नहीं किया वो join कर ले लेकिन मेरा motto यह हमेशा नहीं रहा है क्योंकि मैं किसी दूसरे का महसस दिखा कर अगर आप लोगों को बताता हूं तो आप लोगों उस पर विश्वास करें कि मैं नहीं मानता हूं लेकिन मैं जहां तक बोलता हूं कि मैंने अपना 14-year का experience है वो इस membership में डाला है membership की fees सिर्फ म मात्र और मात्र 600 रुपय है लेकिन इस 600 रुपय में आप लोगों को बहुत कुछ सेखने को मिलने वाला है बहुत सारे project मिलने वाले है यानि कि MVC से start है MVC है और है API है उसके बाद में अंगुलर के टुटोरियल है उसके बाद में आप लोगों का फंडामेंटली टुटोरियल है project बेस रहेगा तो अभी project अंगुलर का सब्सक्राया फिनिश होने वाला है बलेजर का फिनिश हो चुका है react के ऊपर रहेगा तो full stack development पहले complete करेंगे उस उसके बाद में LLD design है, HLD design है, low level designs होते हैं जिसमें आप लोगों को fundamentally up के concept पता होना चाहिए उसके बाद में design patterns आप लोगों को पता होना चाहिए तो low level designs है उसका हम लोग advanced level मर सीखेंगे तो लेकिन उसकी fees जो है वो यही रहेगी 600 रुपए जो एक बार payment कर देगा वो unlimited time तक पुछ चीज को access कर सकता है, it is a subscription based membership है, मैं कोई एक video आप लोगों को provide नहीं कर रहा हूं, मैं unlimited videos आप लोगों को unlimited time तक provide गर रहा हूं, that is the membership, यह membership है जो subscribe कर लेता है उसको धेर सारे videos, धेर सारे project और एक पूरा complete जो scenario है वो आप लोगों को समझने को यहाँ पर मिलेगा, ठीक Express.js है, Node.js है, MongoDB है, इसमें भी chance मैं आप लोगों को दूगा, इसी 600 रुपए में एक बार repayment करना है, उसके बाद में आप लोगों को एक और chance मिलेगा, ml.net यानि की AI tools के जरी हम लोग कैसे चीजों को काम मेले, तो जो लोग company में काम कर रहे हैं, उनके लिए भी यह बहुत ultimate, ultimate है, ठीक है, मैं कभी किसी को 399 रुपीज में नहीं दे रहा, 100 रुपीज में नहीं दे रहा, 200 रुपीज में नहीं दे रहा, क्योंकि मेरा बनायवा content है, और इसके fees जो हो सकता है कि कली बढ़ जाए, 600 रुपीज आजाए, पहले 500 रुपे थी, अब 600 रुपे हो चुकी ह unlimited time तक content जो है, उनके पास आता रहेगा, तो पढ़िए, 100% आप लोगों का 20 लाग का, जोब 30 लाग का, जोब 40 लाग का, जोब लग सकता है, आप लोगों को पढ़ना है बस, ठीक है, मैं आप लोगों को हर एक चीज वो provide गरूँगा, जिससे आप लोगों को आसानी हो चीज इसको अच्छे तरीके से समझ सके, तो जिन लोगों को membership को join करना है, वीडियो के description box में जाना है, वहाँ पर एक Google form दिलेगा, उसे आप लोगों को fill करना है, याद रखिएगा, एक Google form है, आप लोगों के वीडियो के just description नीचे दियेगे, description box में Google form है, उसे आप लोगों को fill कर देना है, तो यह है हमारी membership, और इस membership में आप लोगों को dotnet core से लेकर आगे तक के वीडियो जो है, वो मिलते रहेंगे, और यह इतना ही नहीं है, यहाँ पर advanced level बताया जाएगा, beginning, intermediate और advanced level बताया जाएगा, जहाँ पर आप लोगों के design patterns हैं, या हम लोग के हैं, बहुत ऐसे चीज़े हैं, जो आप लोगों को literally नहीं पता, और आप लोग एक simple से videos देखकर आप लोग सीखना चाहते हैं, तो वो possible नहीं है, यह project के माद्दम से ही सीखा जाता है, और कैसे कुछ करना है, वो सारा का सारा, एक scratch based course जो हूँ मैंने design किया है, जिसकी fees are 600 रुपीज है, लेक तो उसकी price आप लोगों को 10,000 रुपर बिल जाती है, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ आप लोगों को Indian users को 600 रुपीज में दे रहा हूँ, अगर आप लोग बाहर से हैं, तो 12 डोलर, ठीक है, तो मैं आप लोगों को literally बता दूं कि आप लोगों को ऐसा course कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यह एक जर्नी है, एक simple course नहीं है, यहाँ पर video tutorials है, complete source code है, जो भी material मैं काम में लेता हूँ, वो मैं आप लोगों को provide घर हूँ है, ठीक है, तो यहाँ पर यह आप लोगों को समझ में आ गया, तो .NET Core है, Dapper है, REST API है, Angular है, Entity Framework Core है, जो भी इसको join कर project में बनाई है, StudentNikita.atm, और यह मैं 1-2-1 जो है membership जो है, वो provide करवाता हूँ, ठीक है, तो 1-2-1 में अगर आप लोगों को पढ़ना है, तो आप लोग मुझे mail कर सकते है, 1-2-1 अगर आप लोगों को पढ़ना है, तो आप लोगों को पढ़ना है, तो आप लोगों को सर्विस है, क्योंकि एक बार में हम लोग एक ही सर्विस को यहाँ पर call कर सकते हैं, इससे माल लीजिए कि मुझे check balance करना है सबसे पहले, तो ATM में जाकर मैंने अपना balance चेक किया 1000 रुपीज, और 1000 रुपीज के बाद में माल लीजिए कि मैं उसमें से 100 रुपीज जो विड्र इसका balance रुपीज आप लोगों को मिलेगा, एक बार एक इंस्टेंस अगर आप लोगों का application में बन जाता है तो उसे हम लोग सिंगल टन अप्लिकेशन बोलते हैं, यहाँ पर इस सिंगल टन को कैसे बनाना है, मैंने एक सिंपल सी ATM service class लिए है, इस वन ATM service class और इस ATM service का मैंने यहाँ पर एक इंस्टेंस बनाया है, अभी बना नहीं है, एक simple एक variable लिया है, ATM service type का ही इंस्टेंस नाम से वह स्टेंडिक है, उसे बना दिया static था कि अगर हम लोग कहीं पर उसे access करेंगे तो वह सेम मिलेगा, अब इस इंस्टेंस के अंदर जो object है वो कभी initialize होगा, क्यों सबसे पहले मुझे इस lock object को initiate करना है, तो यहाँ पर देखिए, मैंने एक instance बनाया है, कि instance कैसे बनेगा, उसको static field बनाया है, मैंने बनाया है instance, जो ATM service का object जो हो return करेगा, तो यहाँ पर आगर आप आते हैं, कोई भी एक user आता है, तो वो लोग कर देता है object को, और यहाँ पर object जो हो जाता है, instance is double equal to null, अगर instance में null है, ठीक है, और right now instance में null ही है, आप लोग देख सकते है instance में null ही है, ठीक है, और यहाँ पर आप लोगों के पास उसका object जो हो बन जाता है, ATM service का, और return कर दिया जाता है instance, तो आप लोग सबसे पहले बार जो भी आयागा, वो लोग हो जा है कि begin transaction का मतलब मैंने यह application जो है hardware level के उपर बनाई है, तो आप लोग यह समझ के चलिए, जो मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूं, वो आप लोगों के काम का है, अब यहाँ पर है check balance करना, withdrawal करना, और आप लोगों के लिए deposit करना, ठीक है, तो यहाँ पर जो balance ह होगा, वो return कर दिया जाएगा balance, तो यह जो instance है आप लोगों का, this one is instance, यह आप लोगों का क्या करेगा, singleton हम लोग अगर add करेंगे, तो singleton हम लोगों को कैसे add करना है, program.cs में चलता हूं मैं यहाँ और हम लोगों ने यहाँ पर add singleton कर दिया, atfservice.instance, जैसे मैं add atfservice.instance को call क यह जो है, इस instance को create कर देती है और यह return कर देती है, तो आप object जो है, आप लोगों के पास dependencies में है, तो आप लोगों उसे use कर सकते है, तो आप लोग अगर add balance करेंगे, तो balance जो है, अगर आप लोग underscore addm service, जैसे इसका object बनता है, तो balance में initiate में क्या कर दिया, तो अगर मैं इसक से कम है, तो इसमें से minus हो जाएगा, 5000 minus जो भी होगा, तो अब return कर दिया जाएगा, that is the return true and return false, बस मैं इतना ही किया है, और balance में भी update हो जाएगा, ठीक है, deposit करेंगे, तो भी amount जाएगा, बैलन्स में update हो जाएगा, तो यह सारी service मैंने यहां पर use किया है, and then finally मैंने इसको controller मे काम में लिया है, यहां पर ATM controller में, ATM controller में मैंने ATM की service मनाई, this one ATM service, और ATM service को मैंने index के उपर यहां पर आप लोग यह लेख सकते है, इस टाइप का view जो है, आप लोग देख सकते है, check balance, right, अब आप लोगों के पास, अगर आप लोगों के बाला, पास balance check करना, आप लोगों के connection आजाता है, तो आप लोग यहां पर यह रन कर सकते है, दरवाइस आप लोगों का balance check हो जाता है, and then finally, आप लोग विड्रॉल भी कर सकते है, and आप लोग जो है, deposit भी कर सकते है, यह जो है, एक ATM service है, जो की singleton service add करता है, और आप लोग इसको काम में भी ले सकते है, ठीक है, तो मेरे कहने का सीधा से मतलब है, कि अगर आप लोगों का बन जाता है, तो वही object आप लोगों का काम में लिया जाएगा, got it, अब आप लोगों का इसका object बन गया है, मैंने आप लोगों को दिखाया है, तो अगर आप लोग यहां पर देखी, दुबार से मैंने जब refresh की, तो भी देखिए, same object जो है, वो रहेगा, अब मान की जली, PC ने service ही close कर दिया, मतलब यह deploy में application है, deploy में है, तो application रन कर रही है, ब्राउजर के उपर, तो आप लोग कहीं पर भी दूसरा object नहीं बनाएंगे, वो इसी object में ही update होगा, that is 900, अगर मैं इसी object में यह 1000 रुपी, ज और add कर देता हूं, तो यह update हो चुका है, और update को मैं balance को चेक करूँगा, तो 1900, अब मैं इसको application को इतना भी refresh कर लो, इसका जो balance है, वो 1900 ही निकलेगा, क्यों, क्योंकि वो ही object जो है, वो application में चला हुआ है, जब मैं application को ही close कर दूँगा, मतलब जो server application जो चल देए, उसी को ह अगर मैं close कर तूँगा, तब दुबारा जब भी कोई add होगा, that is, वो नया object होगा, लेकिन बनेगा एक ही object, throughout the application, यह आप लोगों को समझना है, तो देखिए दोस्तों, मैं इतना ही कहना चाहूँगा, आप लोगों को की भई, अगर आप लोगों को literally कुछ सीखना है, तो membership membership जरूर जोइन कीजिए और उसमें आप लोगों को बहुत सारा फाइदा होगा, ठीक है?